इनमें सिक्षक के साथ मजाग करना दो सिक्षकों को भारी पढ़ा है जिसका खामियाजा उन्हें निलंबन के तौर पर भुखतना पढ़ा है दरसल नशे में धूत होकर पाटशाला पहुँचने वाले दो सिक्षकों को बस्तर जिला सिक्षव अधिकारी ने निलंबित कर दि इनके इस करतूत के शुकायद शाला प्रभंदन और स्कूल सिक्षकों ने कलेक्टरट सकी थी जिसके चलते दोनों सिक्षकों को निलंबित करने का आदेश ज्यारी कर दिये हैं इसके कारणामों की एक बानगिया आपके सामने है शिक्षक जो बस्तर ब्लॉक में पदस्त थे उनके उपर हमने उनका निलंबन किया है क्योंकि प्रमानित हुआ है कि उन्होंने मदपान करके और अबदर वेभार किया शाला में तो ये अतिन्त गंभी लापरवाही का घुटतक है तो अधा हम पर कारवाही की गई बच्चों के द्वारा शिकायत मुझे तो शिक्षकों के द्वारा पता चला था वहां की ग्रामिंद जन द्वारा तो मैंने खंड शिक्षा अधिकारी से तद्काल जाच करवाई और कल की रेट में हमने उनको सस्पेंड कर दिया गौर करने वाली बात ये है कि प्राथमिक शाला चितलवार और प्राथमिक शाला बन्या गाउं के सहायक सिक्षक को ततकाल प्रभाव से निलंबित किया गया है दोनों हे टीचर नशा करके स्कूल आते थे और बच्चों के साथ बत्तमीजी के साथ भी पेश आते थे स्कूल के सिक्षक और बच्चे उनके इस रवये से परिशान आ चुके थे लिहासे दोनों सिक्षकों पर गाज गिड़ चुकी है पंजाब के स्टी टीवी के लिए बस्तर से सुमित सेंगर की रिपूर पुल में सिक्षक के साथ मजाग करना दो सिक्षकों को भारी पड़ा है जिसका खामियाजा उन्हें निलंबन के तौर पर भुखतना पड़ा है तरसल नशे में दूत होकर पाटषाला पहुँचने वाले दो सिक्षकों को बस्तर जिला सिक्षव अधिकारी ने निलंबित कर दिया है जोनकारी के मताविक बस्तर विकास खंडी के प्राथमिक पाटशाला में पदस्त सिक्षक अक्सर नश्य की हालत में स्कूल पहुँचते थे यही नहीं पढ़ाना तो धूर ये बचों के साथ अभधर विवार भी करते थे इनकी इस करतूत के शिकायत शाला प्रबंदन और स्कूल सिक्षकों ने कलेक्टर से की थी जिसके चलते दोनों सिक्षकों को निलंबित करने का आदेश ज्यारी कर दिये हैं इसके कारनामों की एक बानगिया आपके सामने है शिक्षक जो बस्तर ब्लॉक में पदस्त थे उनके उपर हमने उनका निलंबन किया है क्योंकि प्रमानित हुआ है कि उन्होंने मदपान करके और अबद्र वेभार किया शाला में तो ये अतिन्त गंभी लापरवाही का घुटत है तो अधा हम पर कारवाही की गई बच्चों के द्वारा शिकायत मुझे बच्चों के द्वारा नहीं मुझे तो शिक्षकों के द्वारा पता चला था वहां की ग्रामिन जन द्वारा तो मैंने खंड शिक्षा अधिकारी से ततकाल जाच करवाई और कल की रेट में ही हमने उनको सस्पेंड कर दिया गौर करने वाली बात यह है कि प्राथमिक शाला चितलवार और प्राथमिक शाला बन्या गाउं के सहायक सिख्षक को ततकाल प्रभाव से निलंबित किया गया है दोनों है टीचर नशा करके स्कूल आते थे और बच्चों के साथ बद्तमीजी के साथ भी पेश आते थे स्कूल के सिख्षक और बच्चे उनके इस रवये से परिशान आ चुके थे लिहासे दोनों सिख्षकों पर गाज गिड़ चुकी है पंजाब के स्टीवी के लिए बस्तर से सुमित सेंगर की रिपोर्ट